तो फ्रेंड्स, मैं रुखसार नालंदा जीएस अकेडमी में आपका स्वागत करती हूँ। मैं फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए टेन क्वेश्चन सीरीज़। अगर आप इसी तरह हमारे वीडियोस देखना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। इस वीडियो की पीडीएफ आपको नालंदा अकेडमी के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। चलिए अब क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। फ्रेंड्स, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के दौरान किसे बेस्ट एक्टर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आपके ऑप्शन हैं दोस्तों, A Akshay Kumar, B Amitabh Bachchan, C Ranveer Singh, D Manoj Bajpayee. Friends, हमारा राइट ऑप्शन है डी मनोज वाजपेयी। हाल ही में विज्ञान भवन में आयोजित सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह के दौरान बेस्ट एक्टर अवार्ड से मनोज वाजपेयी को सम्मानित किया गया, जबकि अभिनेत्री कंगना रनौत को मणिकर्णिका और पंगा के लिए राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के अवार्ड के लिए चुना गया है। चलिए फ्रेंड्स, अब अगले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है हमारा, निम्न में से किस अभिनेता को हाल ही में सड़सठवें समारोह में फिल्म जगत के सर्वोच्च दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया है? चलिए फ्रेंड्स, आपके ऑप्शन हैं A Akshay Kumar, B Ajay Devgn, C Salman Khan, D Rajinikanth. Friends, हमारा राइट ऑप्शन है डी रजनीकांत। सुपरस्टार रजनीकांत को सड़सठवें समारोह में फिल्म इंडस्ट्री में 45 वर्ष तक अपने योगदान के लिए फिल्म जगत के सर्वोच्च सम्मान दादा साहेब फाल्के अवार्ड से सम्मानित किया गया। उन्हें वर्ष 2000 में पद्म भूषण और साल 2016 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा चुका है। चलिए दोस्तों, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, हाल ही में किस राज्य ने शिक्षा के स्तर को बढ़ावा देने के लिए मुफ्त शिक्षा योजना की घोषणा की है? आपके ऑप्शन हैं A Kerala, B Gujarat, C Maharashtra, D Haryana. Friends, हमारा राइट ऑप्शन है डी हरियाणा। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हाल ही में राज्य में शिक्षा के स्तर को बढ़ावा देने के लिए मुफ्त शिक्षा योजना की घोषणा की है। चलिए फ्रेंड्स, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा, भारत ने अपने किस पड़ोसी देश को हाल ही में जयनगर कुर्था रेल लिंक सौंपा है? आपके ऑप्शन हैं A Bhutan, B Nepal, C Bangladesh, D Myanmar. Friends, हमारा राइट ऑप्शन है बी नेपाल। भारत ने हाल ही में बिहार में जयनगर को नेपाल में कुर्था को जोड़ने वाला चौंतीस दशमलव नौ किलोमीटर लंबी सीमा नेपाल को सौंपा है। यह रेल लिंक का जयनगर कुर्था खंड अड़सठ दशमलव सात kilometre Jaynagar Bijalpura Bardidas rail link का हिस्सा है। यह भारत सरकार के अनुदान सहायता कार्यक्रम के तहत बनाया गया है। चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारा, इनमें से किस देश ने हाल ही में सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव फोरम शुरू किया है? आपके ऑप्शन हैं दोस्तों, ए उत्तरी कोरिया, बी चीन, सी दक्षिण कोरिया, डी सऊदी अरब। फ्रेंड्स, हमारा राइट ऑप्शन है डी सऊदी अरब।
सऊदी अरब के crown prince Mohammed bin Salman ने हाल ही में सऊदी अरब के नए हरित उद्देश्यों की घोषणा के साथ रियाद में सऊदी ग्रीन इनिशिएटिव फोरम शुरू किया है। यह फोरम अंतर्राष्ट्रीय हस्तियों और हाई प्रोफाइल सरकारी नेताओं के साथ सऊदी अरब द्वारा किए गए पर्यावरणीय प्रयासों पर चर्चा करेगा। चलिए फ्रेंड्स, अब आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा। श्री अमित शाह ने हाल ही में भारत के श्रीनगर से किस देश के शारजाह के बीच पहली सीधी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान का उद्घाटन किया है? फ्रेंड्स, आपके ऑप्शन हैं A Sri Lanka, B Bhutan, C Afghanistan, D संयुक्त अरब अमीरात। फ्रेंड्स, हमारा राइट ऑप्शन है डी संयुक्त अरब अमीरात। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हाल ही में भारत के श्रीनगर से संयुक्त अरब अमीरात के शारजाह के बीच पहली सीधी अंतर्राष्ट्रीय उड़ान का उद्घाटन किया है। इसके साथ ही गो फर्स्ट इन दोनों देशों के बीच उड़ानें शुरू करने वाली पहली एयरलाइन बन गई है। चलिए फ्रेंड्स, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, हाल ही में किस देश में हुए तख्ता पलट के दौरान प्रधानमंत्री और अंतरिम सरकार के कई मंत्रियों को सेना ने गिरफ्तार कर लिया है? फ्रेंड्स, आपके ऑप्शन हैं A Sudan, B Maldives, C चीन, डी ऑस्ट्रेलिया। फ्रेंड्स, हमारा राइट ऑप्शन है ए सूडान। हाल ही में सूडान में प्रधानमंत्री और अंतरिम सरकार के कई मंत्रियों को सेना ने गिरफ्तार कर लिया है, जिसकी वजह से देश में तख्ता पलट हो गया है। सूडान के सूचना मंत्रालय ने गिरफ्तार किए गए लोगों को रिहा करने और सरकार तक का तख्ता पलट पलटने की कोशिशों को रोकने की अपील की है। चलिए फ्रेंड्स, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एट थे हमारा, किस देश में साल्मोनेला बैक्टीरिया के संक्रमण के सैकड़ों मामले सामने आए हैं? आपके ऑप्शन हैं दोस्तों A Australia, B America, C चीन, डी जापान। चलिए फ्रेंड्स, आपका राइट ऑप्शन है अमेरिका। अमेरिका में साल्मोनेला बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के 650 से अधिक मामले सामने आए हैं। यह प्रकोप दूषित प्याज के कारण हुआ है। हालाँकि कोई मौत नहीं हुई है। 100 से अधिक मरीजों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। चलिए फ्रेंड्स, अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा, किस किस देश ने national intelligence estimate N I E on climate जारी किया है? आपके ऑप्शन हैं A Japan, B America, C चीन, डी जर्मनी। फ्रेंड्स, हमारा राइट ऑप्शन है अमेरिका। ठीक है, अमेरिका ने हाल ही में national intelligence estimate N I E on climate जारी किया है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत को 10 अन्य देशों के साथ चिंताजनक देश के रूप में वर्गीकृत किया गया है। इस सूची में अन्य देश Afghanistan, Guatemala, Haiti, Honduras, Iraq, Pakistan, Nicaragua, Colombia, Myanmar और उत्तर कोरिया हैं। चलिए दोस्तों, अब अपने आखिरी क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ है हमारा, भारत के अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव I F F I 2021 का मेजबान कौन सा शहर है? आपके ऑप्शन हैं दोस्तों, A Kolkata, B Mumbai, C Goa, D Delhi. Friends, हमारा राइट ऑप्शन है गोवा, सी गोवा। भारत के अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म महोत्सव I F F I का बावनवा संस्करण 20 से 28 नवंबर तक गोवा में आयोजित किया जाएगा। केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने घोषणा की कि हॉलीवुड के दिग्गज मार्टिन स्कॉर्सेसी और हंगेरियन फ़िल्म निर्माता इस्तवान स्जाबो को इस वर्ष के फ़िल्म समारोह में सत्यजीत रे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं विदा लेती हूँ। अब अगले दिन नई जानकारी के साथ मिलूंगी। धन्यवाद।